Hi everyone, good morning. आज फिर से एक नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग सीखेंगे कि इंस्टाग्राम में रील कैसे बनाया जाता है और इसको अपलोड करने का सही तरीका क्या है। कई बार हम लोग बहुत सारा रील बनाते हैं दोस्तों, लेकिन एक भी रील हम लोगों का viral नहीं होता है, जिसके कारण हम परेशान हो जाते हैं और हम रील बनाना भी छोड़ देते हैं। और मैं इसके बाद आप लोगों को इंस्टाग्राम में एक सेटिंग के बारे में भी बताऊंगा दोस्तों, जिसके कारण से भी हमारी रील कभी-कभी viral नहीं होती है। तो उस सेटिंग को करने के बाद आप लोगों का 100% चांस है कि आप लोगों का रील viral हो सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी, यदि मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की वीडियो आगे भी आप लोगों को इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो चलते हैं दोस्तों हम लोग मोबाइल के स्क्रीन पर, वहां पर हम लोग को वीडियो को ध्यान से देखेंगे भी और समझेंगे भी। तो फाइनली आ चुके हैं दोस्तों हम लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। यहां आने के बाद हम लोगों को इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करना पड़ेगा दोस्तों, तो हम लोग ओपन कर लेते हैं। जैसे इंस्टाग्राम ऐप को ओपन किया दोस्तों तो हम लोगों के सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो गया। अब सबसे नीचे जहां प्रोफाइल का ऑप्शन है दोस्तों, वहां पर हम लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे इसको क्लिक करते हैं दोस्तों तो फिर से हम लोगों का नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। अब सबसे ऊपर जहां थ्री डॉट का ऑप्शन है दोस्तों, वहां पर क्लिक करना है। जैसे इसको क्लिक किया दोस्तों, और इसके बाद सबसे ऊपर जहाँ सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन है दोस्तों, वहाँ पर हम लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे इसको क्लिक किया दोस्तों तो हम लोग फिर से नेक्स्ट पेज पर ओपन हो गए हैं और नीचे की तरह हम लोगों को आप स्क्रॉल करना है दोस्तों, और यहाँ पर देखना है अकाउंट एंड प्राइवेसी जहाँ पर लिखा है दोस्तों, वहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे इसको क्लिक करते हैं दोस्तों तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर प्राइवेट अकाउंट जहाँ पर लिखा हुआ है, ये ऑप्शन आप लोगों का ऑफ होना चाहिए। यदि ये ऑन रहता है दोस्तों तो हम लोग का अकाउंट प्राइवेट हो जाता है, जिसके कारण हमारी रील्स या वीडियो लोगों तक नहीं पहुँच पाती है। इसके कारण हम लोगों का viral भी नहीं हो पाता है। तो इसलिए ये ऑप्शन को हमेशा ऑफ रखना चाहिए। अब चलते हैं दोस्तों हम लोग बैक की तरह। अब हम लोग बैक हो जाते हैं। इसके बाद हम लोग नीचे की तरह स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करने के बाद जहाँ पर आप लोगों को शेयरिंग एंड रिमिक्सेस लिखा हुआ दिखाई दे रहा है दोस्तों, वहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे इसको क्लिक करते हैं दोस्तों तो इसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक मेरा ऑप्शन है दोस्तों, allow post sharing and guys. यहाँ देखिए ऑफ है, ये ऑप्शन को हम लोगों को ऑन कर लेना है। जैसे इसको ऑन कर लेते हैं दोस्तों, इसके बाद हम लोग नीचे की तरह चलते हैं। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर तीन ऑप्शन है, allow everyone to remixes, allow only people you follow to remix, do not allow remixes. Do not allow remixes पर टिक है दोस्तों, तो यहाँ से हम लोगों को इस टिक को हटा लेना है और सबसे ऊपर जहाँ अलाउ एवरीवन टू रिमिक्सेस लिखा हुआ है उस पर टिक को कर लेना है। तो यहाँ पर इतना सेटिंग करने के बाद हम लोग नीचे की तरह स्क्रॉल करेंगे दोस्तों। अब यहाँ पर फिर से तीन ऑप्शन अलाउ करने के लिए आ गया दोस्तों। यहाँ पर हम लोगों को तीनों को अलाउ कर देना है।
तो मैं तीनों को अलाउ कर दिया हूँ दोस्तों। अब हम लोग नीचे की तरह आएंगे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों रिकमेंड ऑन फेसबुक, यानी इसका मतलब ये है दोस्तों कि यहाँ पर इस ऑप्शन को अगर हम अलाउ कर देते हैं तो जो भी वीडियो या जो भी रील्स हम अपने इंस्टाग्राम में अपलोड करते हैं तो ये ऑटोमेटिक फेसबुक में भी अपलोड हो जाएगा। तो इसलिए इस ऑप्शन को भी यहाँ पर हम अलाउ कर देते हैं, क्योंकि हमारे फ्रेंड यदि इंस्टाग्राम में हैं और फेसबुक में भी हमारे फ्रेंड हैं तो जो लोग इंस्टाग्राम में देखते हैं और जो लोग फेसबुक में देखते हैं, अलग अलग लोग, अलग अलग ऑडियंस, अलग अलग कैटेगरी के रहते हैं। तो यानी हम इसको भी दिखाना चाहेंगे, उसको भी दिखाना चाहेंगे, तो इसलिए यहाँ से हम लोग इस ऑप्शन को अलाउ कर देते हैं। इसके बाद हम लोग बैक की तरह चले जाएंगे दोस्तों। अब यहाँ से हम लोगों की सेटिंग पूरी तरह से हो चुकी है। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों कि हम लोग रील को कैसे बनाते हैं, तो रील्स बनाने का सही तरीका क्या है। इसमें कुछ ट्रेंडिंग भी चलती है दोस्तों, जैसे कुछ दिन के लिए हम लोगों को देखने के लिए मिल रही थी कच्चा बादाम, एक बहुत बड़ा ट्रेंडिंग में था। तो उसी तरह कोई ना कोई सॉन्ग हमेशा ट्रेंडिंग में आता रहता है और फिर चला जाता है। तो हम उनका इंतज़ार करेंगे दोस्तों कि कौन सॉन्ग अभी ट्रेंडिंग में है। तो हम लोगों को हमेशा इंतज़ार करते रहना है, हमेशा देखते रहना है। तो अब मैं आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों कि कौन सा सॉन्ग ट्रेंड में चल रहा है और इसको पहचान करने का सही तरीका क्या है। तो आप लोग जहां यहाँ नीचे देखिए दोस्तों, जहां ऑडियो का ऑप्शन है वहां पर एक तीर का निशान दिया गया है। तो यही तीर का निशान हम लोगों को बताता है दोस्तों कि ये सॉन्ग अभी ट्रेंड में चल रहा है। तो जितने भी ऑडियो में आप लोगों को तीर का निशान दिखाई देगा दोस्तों, तो आप लोग समझ जाइएगा कि ये सॉन्ग अभी ट्रेंड में चल रहा है। ये तीर का निशान आप लोगों को सभी सॉन्ग में दिखाई नहीं देगा दोस्तों, क्योंकि सभी सॉन्ग ट्रेंड में हमेशा नहीं चलता है। कोई भी सॉन्ग ट्रेंडिंग में या तो एक सप्ताह के लिए, या तो एक महीना के लिए, या फिर 2 महीना के लिए, इतने दिन तक ही चलते हैं। इसके बाद उसका ट्रेंड ख़त्म हो जाता है, फिर से किसी दूसरे सॉन्ग ट्रेंड में आ जाते हैं। तो ये चीज़ हम लोगों को देख लेना है। जिस सॉन्ग के, जिस ऑडियो के आगे तीर का निशान लगा हुआ रहेगा दोस्तों, उसी पर आप लोगों को रील्स बनाना है। तो अब हम इस सॉन्ग पर, इस ऑडियो पर एक वीडियो बनाना चाहते हैं दोस्तों, तो हम वीडियो कैसे बनाएं, तो आइए देखते हैं हम लोग मोबाइल पर। तो जैसे कि हमने देख लिया दोस्तों कि ये सॉन्ग में अभी ट्रेंड है, तो इसी पर मुझे एक रील बनाना है। तो रील बनाने के लिए हम लोगों को ऑडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है दोस्तों। और जैसे इसको क्लिक करते हैं दोस्तों, हम लोगों का सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब जहां यूज ऑडियो लिखा हुआ दोस्तों, वहां पर हम लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे इसको क्लिक किया दोस्तों, फिर से हम लोग नेक्स्ट पेज पर आ गए हैं।
अब हम लोगों के सामने रील बनाने का ऑप्शन आ चुका है दोस्तों। अब मैं आप लोगों को एक रील भी बना के यहाँ पर दिखाता हूँ कि रील किस तरह से बनाया जाता है। तो इसको बनाने के लिए हम लोगों को सबसे पहले रील जहाँ पर लिखा हुआ दोस्तों उसके ऊपर एक सिंबल दिखाई दे रहा है, तो वहाँ पर हम लोगों को क्लिक करना है। तो मैं क्लिक कर लेता हूँ दोस्तों। अब आप लोग देख सकते हैं दोस्तों हमारा यहाँ रील बनना शुरू हो चुका है। तो हम लोग थोड़ा इंतज़ार कर लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों हमारा रील बनके तैयार हो चुका है और ऑडियो भी हमारी रील पर लग चुकी है। अब सिंपली हम लोग जहां सबसे ऊपर AA का ऑप्शन दिखाई दे रहा है दोस्तों वहां पर क्लिक करना है। वहां पर क्लिक करके हम लोगों को यहां पर कुछ लिखना पड़ता है दोस्तों। यहां पर जैसे मैं लिख लेता हूं। अब हम लोग यहाँ पर वाइट फॉर एंड लिख चुके हैं दोस्तों। इसका लिखने का मेन रीज़न यही है कि आपका वीडियो कोई भी यदि देख रहा है तो उसको लगे कि ये लास्ट में यानी एंड में कुछ दिखाने वाला है। आपके वीडियो में चाहे कुछ हो चाहे कुछ नहीं हो, लेकिन देखने वाले को हमेशा लगना चाहिए कि ये लास्ट में कुछ दिखाएगा और ये देखते देखते आप लोगों का वीडियो लास्ट तक वो विजिट कर लेगा। तो इसलिए हम लोग को यहाँ वाइट फॉर एंड लिखना बहुत ज़रूरी है। अब हम लोग नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे दोस्तों। जैसे ही नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों तो हम लोगों के सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाता है। अब सबसे ऊपर जहाँ पर एडिट कवर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है दोस्तों वहाँ पर हम लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे इसको क्लिक करते हैं दोस्तों हम लोगों के सामने अब नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाता है। अब जिस तरह हम लोग यूट्यूब में वीडियो बनाते हैं दोस्तों तो हम लोग थंबनेल को लगाते हैं, तो इसी तरह यहाँ पर भी हम लोगों को एक थंबनेल लगाने की आवश्यकता है दोस्तों। लेकिन इसमें यही अंतर है कि आप लोगों को थंबनेल अलग से बनाने की आवश्यकता नहीं होगी। उसी रील के अंदर में आप लोगों को जो सीन देखने में अच्छी लगेगी, यानी कोई भी आपका रील यदि फर्स्ट टाइम विजिट करता है तो आपको देखने में अच्छा हो तभी वो बंदे आपके वीडियो को क्लिक करेगा, आपके रील को क्लिक करेगा। तो इसलिए यहाँ पर स्टार्टिंग में हम लोगों को इसी रील के अंदर आप लोगों को देख लेना है कि ये सीन अच्छा है या ये सीन, आप लोगों को सब चीज़ देख लेना है कि कौन सीन। जैसे मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ दोस्तों आप लोगों को समझाने के लिए। अब यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया हूँ। अब हम लोग सबसे ऊपर जहाँ डन का ऑप्शन है दोस्तों वहाँ पर क्लिक कर देते हैं। अब हम लोगों के सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ गया दोस्तों। अब हम लोग यहाँ पर कुछ हम लोगों को लिखना पड़ता है, जिस तरह हम लोग YouTube video के टाइटल में लिखते हैं तो उसी तरह यहाँ से कुछ आप लोगों को लिखना पड़ेगा दोस्तों। जैसे मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ ट्रेंडिंग रील।
अब मैं ट्रेंडिंग रील्स लिख चुका हूं दोस्तों। अब हम लोग इसको नीचे करके यहाँ पर हम लोगों को कुछ हैशटैग भी लगाना पड़ता है। तो हम लोग हैशटैग लगाने का सही तरीका है दोस्तों, यहाँ आप लोग हच वाले ऑप्शन को क्लिक करोगे और यहाँ पर हैशटैग में आप लोग लिख सकते हो ट्रेंडिंग हो गया, रील हो गया, वायरल हो गया, यही सब आप लोग कुछ 3-4 हैशटैग लगा सकते हो। तो जैसे मैं ट्रेंडिंग लिखता हूँ TRA, तो आप लोग TRA जैसे मैं ट्रेंडिंग लिख रहा हूँ दोस्तों, तो यहाँ पर जैसे ऑप्शन आ जाता है ट्रेंडिंग का। अब हम लोग इसी को टाइप कर देना है। अब फिर इसके बाद नेक्स्ट हैशटैग लगाते हैं दोस्तों, हच पर क्लिक करेंगे। इसके बाद वायरल, VIRAL। अब वायरल जैसे ही सर्च करते हैं दोस्तों तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर वायरल का ऑप्शन आ गया। अब इसको भी एक हैशटैग लगा देते हैं। इसके बाद आप लोग और 2-3 हैशटैग लगा सकते हैं दोस्तों। तो मैं आप लोगों को समझाने के लिए यहाँ पर 2 हैशटैग लगा चुका हूँ। तो इसके बाद हम लोग आप नीचे की तरह आएंगे दोस्तों और यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखाई देता होगा आल्सो शेयर टू फीड। यहाँ पर अगर आप लोगों का ऑफ है दोस्तों तो इसको ऑन कर लेना है। इसके बाद हम लोग नीचे की तरह आएंगे और यहाँ पर जहाँ रिकमेंड ऑन फेसबुक, यहाँ अगर यदि आप लोगों का ऑफ है दोस्तों तो इसको भी ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने से जिस तरह मैंने आप लोगों को सेटिंग के बारे में बताया था दोस्तों कि इंस्टाग्राम में कोई भी रील कोई भी वीडियो अगर आप लोग डालते हो तो ऑटोमेटिक फेसबुक में भी वो अपलोड हो जाता है, तो इसलिए इसको ऑन कर लेना है। अब इसको ऑन करने के बाद हम लोगों के सामने और एक ऑप्शन आ जाता है दोस्तों, सबसे नीचे जहां एडवांस सेटिंग है इसको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद अब आप लोग देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सबसे नीचे हम लोग आएंगे और यहाँ पर अपलोड एट हाईएस्ट क्वालिटी जहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ आप लोगों का ऑफ होगा दोस्तों, मैंने अभी ऑन करके रखा था इसलिए ऑन था, तो इसको आप लोग ऑन कर लीजिएगा। यदि इसको आप लोग ऑन कर लेते हैं दोस्तों तो आपकी वीडियो अच्छी क्वालिटी में अपलोड होगी, दिखने में एक ज़रा भी धुंधलापन नहीं होगा, एकदम क्लियर वीडियो आपकी होगी, जिससे ऑडियंस को आपकी वीडियो काफ़ी पसंद होगी। तो इसलिए इसको आपको हाईएस्ट क्वालिटी पर ओके कर देना है। अब हम लोग बैक आ जाते हैं दोस्तों। अब हम लोगों का सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे दोस्तों। अब जैसे ही नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। इसके बाद हम लोगों को शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही इसको हमने शेयर कर दिया दोस्तों तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर शेयरिंग टू रील, यानी शेयर होना और अपलोड होना स्टार्ट हो चुकी है। तो जैसे ही ये कंप्लीट हो जाते हैं दोस्तों तो इसके बाद आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से दिखाई देगा। मैं अभी ऑडियो को बंद करके रखा हूं दोस्तों, इसलिए ऑडियो की आवाज़ नहीं आ रही है। मैं आप लोगों को एक बार सुना भी देना चाहता हूं दोस्तों।
मैं आप लोगों को समझाने के लिए यहाँ सिर्फ इस तरह बैक कैमरा से बनाया हुआ हूँ दोस्तों। आप लोग कुछ स्टाइल करके भी अपना वीडियो को बना सकते हैं ताकि ऑडियंस को पसंद आए। तो जिस तरह से आप लोगों ने देखा दोस्तों कि हमने एक रील को तैयार करके अपने इंस्टाग्राम में अपलोड किया, आप लोग सेम इसी प्रोसेस से अपने गैलरी से भी वीडियो को यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। तो गैलरी से अपलोड करने के लिए आप लोगों को यहाँ प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा दोस्तों। और जैसे ही प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक किए तो आप लोगों के सामने यहाँ पर गैलरी का ऑप्शन आ जाता है दोस्तों। अब आप लोगों को यहाँ पर सर्च करना है कि हमको कौन वीडियो यहाँ से अपलोड करना है। जैसे मैं इस वीडियो को ले लेता हूँ दोस्तों, एक वीडियो को मैं ले लेता हूँ। अब यहाँ जैसे ये वीडियो आ गया दोस्तों। अब यहाँ पर आप लोग सबसे ऊपर जहाँ तीर का निशान दिखाई दे रहा है यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग फिर से वही ऑप्शन पर आ चुके हैं जो मैंने आप लोगों को पहले बताया है। आप सेम प्रोसेस से आपको इसी वीडियो को भी अपलोड कर लेना है। तो इसी तरह हम इंस्टाग्राम ऐप में रील को बना करके अपलोड कर सकते हैं दोस्तों। और जिस प्रोसेस से मैंने ट्रेंडिंग के वीडियो के बारे में बताया उस माध्यम से आप लोग वीडियो बना करके अपने वीडियो को viral भी करा सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को अच्छी तरीके से समझा पाया हूं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा प्लीज़। और यदि मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन बटन को प्रेस करते हुए ऑल बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिले। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।